जय मसीह की मेरे प्रिय भाइयों बहनों। जी हाँ, आप लोग देख रहे होंगे, है ना, उद्धार के बारे में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, यानी बातचीत करने वाले हैं। उस दिन पहले हम लोग कुछ दूसरे वीडियो में हम लोग वचन के बारे में बातचीत किए थे, है ना। आज हम लोग उद्धार क्या है, उद्धार क्यों जरूरी है, है ना, और यीशु से ही उद्धार क्यों है। और इतने सारे आज हम दुनिया में देखते हैं, संसार में देखते हैं, बहुत सारी देवी देवताएं हैं, भगवान है, ईश्वर हैं, अल्लाह है, पर उन सबों में आखिर उद्धार क्यों नहीं, आखिर यीशु में ही उद्धार क्यों है ना। हम लोग उसके बारे में आज हम लोग विस्तार से जानेंगे, है ना। क्योंकि हम लोग जानते हैं कोई लोग कोई भी नए सिरे से ना जन्मता है वो उद्धार को नहीं पा सकता है। जी हाँ मेरे प्रियो, क्योंकि हम लोग संसार में हम लोग आते हैं अपनी माँ की कोख से, है ना, माँ के पेट से हम लोग जन्म लेते हैं और संसार में आते हैं, पर हम लोग पाप ही ही में जन्म लेते हैं ना। क्योंकि दाऊद ने कहा है, मैं पाप की माध्यम से जन्म लिया और आज भी पाप करता हूँ। पर हमारी भूल चूक की गलतियों पापों का हमें माफ़ करना है, है ना। क्योंकि जो उद्धार कर सकता है, जो माफ़ कर सकता है, जो प्रेमी है, जो सर्वशक्तिमान है, जो सृष्टिहार सृजनहार है, वही हमें क्षमा कर सकता है, वही हमें उद्धार दे सकता है और दूसरा कोई नहीं, है ना। हम जानते हैं यीशु मसीह अपना जीवन में सत्य जीवन और मार्ग यीशु में ही है, है ना। कोई पिता के पास नहीं पहुंच सकता यीशु मसीह के बिना। जी हाँ, क्योंकि यीशु मसीह ने परमेश्वर और, और धरती यानी मानव के बीच का संबंध को बनाया, है ना, जोड़ा, एक रास्ता बनाया कि हम लोग अगर यीशु मसीह में रहकर इस पृथ्वी में जिएंगे, उनके साथ इस दुनिया से हम मिट जाएंगे, यानी यीशु मसीह के साथ में रहते हुए हम मरेंगे तो हम परमेश्वर के साथ मेल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम यीशु मसीह के साथ चलना सीख लिए हैं ना। यीशु मसीह परमेश्वर के साथ मेल रखता है। जी हाँ, हम जितने जानते हैं, जितनों ने उन्हें ग्रहण किया, उन्हें परमेश्वर का संतान होने का अधिकार हमें दिया है। जी हाँ मेरे प्रियो, आप जानते ही हैं मेरे प्रियो भाई और बहनों, आप लोग वचन पढ़ सकते हैं ना, यूहन्ना एक बारह में, जितने लोग हम लोग परमेश्वर को ग्रहण किए हैं वो लोग परमेश्वर का संतान होने का हमें अधिकार मिला है। जी हाँ, पुराना खमीर निकाल कर अपने आप को शुद्ध करो और नया पुराना धुथा हुआ गूंथ आटा बनाओ, है ना। जी हाँ, क्योंकि हम अगर अपनी पुरानी बात, पुरानी चाल चलन, पुरानी व्यवहार, पुरानी आदत, पुरानी लड़ाई झगड़ा, दारू नशा पान, पुरानी हर चीज़ हमारे जीवन में है और हम चाहेंगे कि परमेश्वर के हैं, नहीं, ये नहीं हो सकता है। हमें हर पुरानी चीज़ों को निकालने को कहता है। जी हाँ, निश्चय उसने हमारे लोगों को सह लिया, यानी हमारे पापों को सह लिया और हमारे ही दुखों को उठा लिया। जी हाँ, कौन उठाया? यीशु मसीह। हमारे पापों के कारण उनके शरीर में कोड़े पड़े, उनके हाथ में कीले पड़े, उनके सिर में कांटे पड़े। ये सब क्यों पड़े? हाँ प्रियो, आप जानते हैं, क्योंकि पाप की मृत्यु सजा, यानी पाप है, है ना, पाप का मृत्यु सजा है। जी हाँ, तो हमारे सारे पापों का बोझ उठा लिया यीशु मसीह और अपना मृत्यु ले लिया, अपनी हर दुख और तकलीफ को यीशु मसीह क्रूस पर सहा। जी हाँ, हम जानते हैं, आगे कुछ खास बातें करेंगे। आज के लिए जय मसीह।